बहुत जादा चाले होने पर एलेवेरा का रस उसमें थोड़ी सी स्फटी का फट फिट कड़ी थोड़ा सा गेरू और नीला थोथा बाजार में मिल जाता है नीला थोथा ले आओ और उसको भूल लो के नीला थोथा एक चटकी नीला थोथा ही मातर ऐसे जहां चाला और अख़ा डारेक्ट लगा दो अब दो तीन मिनट पानी बाहर निकाल दो दो मिनट के अंदर ही चाला जो दस-दस दिन एक-एक मैना लग जाता है चाला ठीक होने में लोगों को दो मिनिट में चाला ठीए अभी चाले की दवाई भी पहले तुम बताता है था यह जो है मैं यह कुछ नुक्से ऐसे थे जो मैं बहुत बता था चाले की दवा मस्य की दवा और यह एलेवेरा वाला गारगिल भी मैंने बताया यह सब भी आपको रेडिमेट भी उपलब्द कराने वाले हैं चाला हो जाए तुरां ठीक हो दातों दात हिलते हो ना तो यह जो यह टॉप्स टॉप है ना आपके नाखुन के यहां से शुरू होता है इदर से जहां से खतम होता नाखुन इसको ऐसे दबालो ऐसे हाड सर्फेस के उपर ऐसे कर लो देखो ऐसे हाड सर्फेस पर ही फरस है ना गद्दे पर नहीं हरस के उपर हाड हाड सर्फेस पर ऐसे दबालो ऐसे पांस मिनट ऐसे कर लो पांस दिन में हिलते दांत बंद हो जाएंगा तुम्हारे ऐसी करने से छोटी सी बात है यह